एक और एहम खबर हात्रस के जिस सत्संग में सेक्रों लोगों ने अपनी जान गवाई उस बाबा के अंसुने किस्ते एक एकर के सामने आ रहे हैं जिनते शायद ही आप रूबरू हो सूरज पालोर पभोले बाबा के कासगंज वाले आश्रम में नियूस 24 का कैमेरा उस रसोई में पहुंचा जहां बाबा की खीर यानी प्रसाद और वो चाय भी बनाई जाती है जिसे बाबा चमतकारिक का चाय बताकर लोगों के बिमारी ठीक करने का दावा करता है क्या दिखा कैमेरे पर नियूस 24 के देखी आप फे कासगंज के बाहदुर नगर में जो बाबा का आश्रम है उसी आश्रम के ये रसोई घर है जहां पर जो कहा जाता है के जो सेवादार है उनके लिए भोजन पकाई जाता है इसके लाबा जब शद्धालू आते हैं यहाँ पर जो परसाध वित्रण होता है वो परशाध भी इसी रसोई घर में बनाया जाता है तो तीन अलग अलग जो है वो प्रमिस्स हैं बाबा के आश्रम के एक जो चौकी नमबर एक के पास है वो है और दूसरा ये रसोई घर का ठीक पीछे जो राइन को की सालहों तो इसके बाबा केरे तो सेवादार खड़े रहते हैं हमेशा जो पिंक ड्रेस में सेवादार हैं वो खड़े रहते हैं और उनकी हर चार-चार घंटे बार ड्यूटी चेंज होती है और उसके लावा जो ये पूरा रसोई घर का जो प्रांगन आप देख रहे हैं जहां पर तो कि हर मंगलवार को यहां पर तयार होता है उसके बाद भक्तों में वो प्रसाद का वित्रण होता है बाबा नारायन शाकार हरी का जो आश्रम है वो लगबग 20 भीगे में फैला हुआ है और उसी आश्रम का एक हिस्सा ये भी है जहां पर यह हैं और यह अंदर भी लगे हुए हैं इसी का दूसरा हिस दूसरी तरफ है और उसके बाद जो जहां बाबा अपना सालों पहले समाधिल काते थे या सत्संग करते थे वो जगा भी है लेकिन अब तो कहीं सालों से बाबा नारायन शाकार हरी यहां पर नहीं पहुँचे हैं और लेकिन एक बड़ा सवाल इसको लेकर भी खड़ा हो र दूर्ज हैं जिनोंने यहां पर गुप दान दिया जिनोंने जो पैसा दिया जो आश्रम को बनाने के लिए देखिए बाहर का हिस्साइद एक आश्रम का यह है एक से अगली इमारत है और उसके बाद थोड़ा सा दूर जाके जहां पर सेवादार भी खड़े होते हैं वह ज